नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Sukhi भवः में। तो आज हम बनाने जा रहे हैं टमाटर की चटनी। इसे आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, मुझे तो अभी से ही मुंह में पानी आ गया है। इस चटनी का नाम लेते से ही मेरे मुंह में तो हमेशा ही पानी आने लगता है। तो आइए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैंने लिए यहाँ पे सात टमाटर और इन्हें हम अच्छे से ऑयल से ग्रीस कर लेंगे सबसे पहले। तो टमाटर पर हमने अच्छे से ऑयल को ग्रीस कर लिया है। अब इन्हें हम अच्छे से धीरे धीरे भुनेंगे। तो मैंने यहाँ पे ये एक स्टैंड लिया है, इस पे ये सारे टमाटर रख लिए हैं और एकदम धीमी आंच पर हम इसे आराम से भुनेंगे। ज़्यादा जल्दी नहीं भुनना है, ज़्यादा तेज़ नहीं करना है। अगर आपको आपके जो टमाटर है थोड़े हार्ड है, यानी कि उसका जो छिलका है थोड़ा मोटा है, तब आप इसे थोड़ा मीडियम फ्लेम पर भून सकते हो। तो आप देख सकते हैं ये अच्छे से भून गए हैं मेरे टमाटर और अब हम इन्हें ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। मेरे घर पे मेरी जो मम्मी है इसे बहुत अच्छे से बनाती है, चूल्हे में भूनती है अच्छे से कंडे की राख में, और बहुत ही टेस्टी लगती है ये चटनी। तो अब मैं इसका छिलका उतार रही हूँ। ये टमाटर अच्छे से ठंडे हो गए हैं और ये छिलके भी मैंने उतार लिए हैं, लेकिन कुछ कुछ छिलके मैंने रहने दिए हैं क्योंकि मेरे को थोड़ी जो जली भुनी चटनी ज़्यादा टेस्टी लगती है। पता नहीं आप लोगों को लगती कि नहीं लगती, लेकिन मुझे इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। तो अब हम इसे थोड़ा बारीक बारीक कट कर लेंगे और सिलबट्टे पर अच्छे से बारीक महीन पीस लेंगे। तो मैं इसे पीस रही हूँ। इसमें से जो पानी निकल रहा था मैंने उसको पहले से ही एक प्लेट में निकाल लिया। जैसे अपन जब टमाटर काटते हैं तो उसमें एक्स्ट्रा सा पानी निकलता है, तो आप देख सकते हैं मैंने साइड में पहले से ही इसका पानी निकाल लिया है। और अब इसको जब मैं पीस रही हूँ तो भी अभी इसमें से पानी निकल ही रहा है। तो रेगुलर इसका पानी अलग करते भी जा रही हूँ मैं एक प्लेट में, क्योंकि इसी से चटनी बहुत टेस्टी लगती है। ये जो पानी है बहुत ही मज़ेदार होता है। तो अब चलिए चूल्हे पर रखते हैं कढ़ाई, इसमें डालेंगे सरसों का तेल और तेल गर्म हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच राई, एक चम्मच जीरा और मैंने लहसुन और यहाँ पे दो हरी मिर्ची और तीन चार कड़ी पत्ते को अच्छे से पीस लिया था, फिर भी एक दो कड़ी पत्ते मैंने एक्स्ट्रा और डाल दिए। इसे अच्छे से भून लेते हैं। और अब इसमें मैं डाल रही हूँ एक चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और साथ ही मैं यहाँ पे जीरा धनिया पाउडर भी डाल रही हूँ। और इसे भी अच्छे से भून लेते हैं। और अब ऐड कर देंगे हमने पीसा हुआ ये टमाटर प्यूरी और ये बस दो से तीन मिनट में बनकर तैयार है। ये चटनी बहुत ही टेस्टी होती है, सचमुच आप यकीन नहीं करोगे, लेकिन एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये चटनी कैसी लगी। और अब हम इसमें ऐड कर देंगे आवश्यकता अनुसार नमक। तो मैं यहाँ पे डाल रही हूँ दो चम्मच नमक और इसे भी अच्छे से ढक कर सिर्फ दो से तीन मिनट के लिए कुक करना है। तो अब हमारी चटनी अच्छे से कुक हो गई है, आप देख सकते हैं। और ये बस अब खाने का इंतज़ार है। साथ में मैंने यहाँ पे बनाई है मक्के की रोटी। अगर आपको इसका वीडियो देखना है तो मैंने शॉर्ट में डाला हुआ है। तो ये बनकर तैयार है हमारी टमाटर की चटनी और मक्के की रोटी। अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए। तो फिर मिलती हूँ एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।